नमस्कार मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल Astro Rawat पर। आज हम बात करेंगे वृश्चिक राशि की। 2022 वृश्चिक स्कॉर्पियो राशि वालों के लिए 2022 कैसा रहेगा। मित्रों, यदि आप अपने बारे में कुछ भी पूछना चाहते हैं, डिटेल जन्म पत्रिका यदि आप दिखाना चाहते हैं, नीचे डिस्प्ले में मेरा टेलीफोन नंबर है। चैनल सब्सक्राइब करने के बाद आप सीधा मुझसे अपने विषय में कुछ भी क्वेश्चन कर सकते हैं, सीधा मेरे टेलीफोन नंबर पर। चलिए मित्रों, हम बात करते हैं वृश्चिक राशि की। मित्रों, वर्ष के प्रारंभ में ही लग्न में केतु और सप्तम भाव में राहु विराजमान है और चौथे घर में गुरु हैं। मतलब सबसे पहले हम बात करते हैं व्यवसायिक फील्ड की। कैसा रहेगा व्यवसाय, रोजगार, जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए कैसा रहेगा। मित्रों, चौथे घर में गुरुदेव विराजमान है और दसम भाव पर भरपूर दृष्टि गुरुदेव गुरु की जा रही है। यानी आपका जो व्यवसायिक क्षेत्र है उसमें बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस और कुछ चेंजेस यदि आप करना चाह रहे हैं तो ये साल बहुत अच्छा है। गुरु की दृष्टि दशम भाव के साथ साथ बारहवें घर पर भी जा रही है। यानी आपके बिजनेस में कुछ नया इन्वेस्टमेंट करने के लिए ये साल बहुत अच्छा है और चांसेस भी आपके बनेंगे। यदि आप कोई नया बिजनेस शुरू करना चाह रहे हैं, यदि मान लो आप किराए की दुकान में हैं, उसको परचेज़ करना चाह रहे हैं, तो ये इन्वेस्टमेंट है। ये साल बिजनेस में इन्वेस्टमेंट करने के लिए बहुत अच्छा है, जिसके आउटपुट आपको बाद में देखने को मिलेंगे, क्योंकि गुरु की बारहवें घर पर दृष्टि पैसा खर्च कराती है, यानी आपका जो बिजनेस है उसमें इन्वेस्टमेंट कराती है। जो लोग कोई बिजनेस चेंजेस करना चाह रहे हैं, हाँ एक चीज़ और है, जो लोग अपने जन्म स्थान में तरक्की नहीं कर पा रहे हैं वृश्चिक राशि वाले, वो इस साल कहीं बाहर जाके यदि बिजनेस शुरू करना चाह रहे हैं तो उनके लिए बहुत अच्छे योग बने हुए हैं, क्योंकि अपने जन्म स्थान से बाहर जाके तरक्की करने के योग बहुत ही अच्छे बने हैं। निश्चित तौर पर यदि आप पिछले काफ़ी समय से कहीं बाहर जाने का विचार कर रहे हैं तो ये 2022 आपके लिए बहुत ही अच्छा साबित होने जा रहा है। मित्रों, हम बात करते हैं गवर्नमेंट सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर में जो लोग नौकरियां कर रहे हैं, प्राइवेट सेक्टर में कंपनीज़ में जो बच्चे बच्चे नौकरी कर रहे हैं, यदि आप कंपनी में बहुत समय से कोई स्विच करना चाह रहे हैं, यानी आप एक कंपनी छोड़ के दूसरी कंपनी में जाना चाह रहे हैं, तो 2022 आपके लिए बहुत शानदार है। इससे अच्छा समय मित्रों आपको नहीं मिलेगा कहीं बाहर जाने के लिए। जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया, चाहे वो रोजगार हो या नौकरी हो, यदि आप ट्रांसफ़र लेना चाह रहे हैं और पिछले कई समय से यदि आप प्रयास कर रहे हैं और आपके प्रयास यदि सफल नहीं हो रहे हैं, तो ये साल निश्चित तौर पे आपको कामयाबी मिलेगी, खासतौर से नौकरी वालों के लिए। अब मैं बात कर रहा हूँ मित्रों विद्यार्थियों के लिए, जो बच्चे किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। मित्रों, गुरु की दसम भाव पर दृष्टि यानी नौकरी, कर्म राज्य सेवा, राज्य सेवा में आपको नौकरी लगने के चांसेस बहुत अच्छे बन रहे हैं। जो लोग I P S, I F S या आई ए एस किसी भी बड़ी एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए ये साल बहुत अच्छा है।
कॉम्पिटिटिव एग्जाम में निश्चित तौर पर आपको सफलता मिलेगी। तो गुरु की दृष्टि दसम भाव पर होने के ये कारण बन रहे हैं मित्रों। हम बात करते हैं मित्रों धन संपत्ति की। चूँकि मंगल लग्न में है, केतु के साथ में सप्तम भाव में राहु है, राहु उच्च के बैठे हुए हैं। उच्च के राहु जो होते हैं मित्रों, व्यापार क्षेत्र के साथ साथ केंद्र में होने की वजह से घर में कोई नई प्रॉपर्टी आने के चांसेस भी बनते हैं। कोई बड़ी प्रॉपर्टी आप खरीद सकते हैं। पुराने लंबित मामले यदि कोर्ट में आपके चल रहे हैं, वो मामले अभी तक पेंडिंग पड़े हुए हैं, अगर नहीं निपट रहे हैं तो 2022 में निश्चित तौर पर वो सभी न्यायालय प्रकरण आपके निपटने के चांसेस बहुत अच्छे बन रहे हैं। अब हम बात करते हैं मित्रों विवाह। जो बच्चे बच्चियाँ विवाह योग्य हैं या विवाह में उनको अब तक बाधा आ रही है, तो बता दूं मैं आपको, चौथे गुरु जो होते हैं ख़ास तौर से बच्चियों की, कन्याओं की कुंडली में, वो धार्मिक कार्य में थोड़ी देरी कराते हैं। यानी आपका जो शादी संबंध है वो फिक्स तो हो सकता है, लेकिन शादी आपकी जो है वो दिवाली के बाद ही बनेगी। धार्मिक आयोजन के संकेत तो पूरे पूरे बन रहे हैं, आपकी मैरिज फिक्स हो सकती है, लेकिन शादी के जो योग हैं वो विवाह के बाद ही बनेंगे। मित्रों, हम बात करते हैं विदेश यात्रा की। जो लोग विदेश भ्रमण का सोच रहे हैं, यदि कहीं बाहर जाना चाहते हैं, जैसे पहले भी मैंने आपको बताया, यदि आप इस साल खासतौर से 27 अप्रैल से 12 जुलाई के बीच में जो ढैया शनि का अल्प भ्रमण वृश्चिक राशि पर रहेगा, वो निश्चित तौर पर आपको कामयाबी के बहुत द्वार आप लोगों के लिए खोलेगा। मित्रों, यदि फिर भी यदि आपको कोई बाधा आ रही है तो मैं आपको बताऊंगा कि एक मोती आप गले में ज़रूर पहनिए। पूर्णमासी के दिन कच्चे दूध का अर्घ आप चंद्रमा को दीजिए और किसी भी अच्छे कार्य के लिए आप मंगलवार, सोमवार और गुरुवार, यानी मंडे मंडे, ट्यूसडे और थर्सडे, इन तीन वारों को आप चुनें। मित्रों, यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर बताइए मुझे। और अपने बारे में यदि आप कुछ ज़्यादा पूछना चाहते हैं डिटेल, नीचे आ, मेरा टेलीफोन नंबर आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दिख रहा होगा, आप सीधा मुझे फ़ोन पर बात कर सकते हैं। निश्चित तौर पर आपकी किसी भी समस्या का समाधान करने के लिए मैं हमेशा तत्पर हूँ। मित्रों, इन्हीं शब्दों के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।